ना आलू, ना प्याज, ना लहसुन, ना ही पोहा चाहिए। बहुत कम चीज़ों में हम ये बहुत ज़्यादा tasty सा नाश्ता बनाने वाले हैं, जो कि सैंडविच की तरह है, लेकिन इसमें ब्रेड का भी इस्तेमाल नहीं है और बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगता है, बहुत ही जल्दी भी बन जाता है और बहुत ज़्यादा हेल्दी है। बच्चों के टिफ़िन के लिए एकदम परफेक्ट है। आप बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं, अपने नाश्ते में भी बना सकते हैं या फिर शाम के लिए बना सकते हैं। सिर्फ सूजी और कुछ सब्जियों के इस्तेमाल से हम ये नाश्ता बनाने वाले हैं और सब्जियां भी ऐसी जो अभी आपके घर में भी रखी होंगी। तो जल्दी से हम ये रेसिपी शुरू करते हैं। बहुत ज़्यादा आसान है ये बनाना, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और अपने घर पर ये नाश्ता ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। वीडियो को पूरा देखना है और हाँ, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। मेरे चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर एक मिक्सिंग बाउल लेंगे और इसमें ऐड करेंगे सूजी। तो मैंने यहाँ पर मोटी वाली सूजी ली है, आपको बारीक वाली मिले वो भी ले सकते हैं। एक कप सूजी लेंगे और उसमें ऐड करेंगे तीन चम्मच दही। तो मैंने चम्मच को अच्छे से भरकर दही लिया है, कम नहीं रखना है, दही की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा रखनी है। नमक ऐड करेंगे थोड़ा सा और थोड़ी सी चीनी ऐड करेंगे। एक एक चौथाई चम्मच दोनों चीज़ें ऐड की हैं और एक टेबल स्पून ऑयल ऐड करेंगे। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। पहले दही के साथ में सूजी को मिक्स करना है, फिर यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ गर्म पानी। गर्म पानी से क्या होगा कि सूजी जल्दी से फूल जाती है, अभी सर्दियों का टाइम है ना इसलिए। और मेरे पास भी टाइम कम ही था, सिर्फ तीस मिनट में मैंने ये रेडी किया था पूरा, सब्जियाँ कट करना और ये नाश्ता बनाना सब कुछ। तो अगर इस नाश्ते के लिए टाइम देखें तो सिर्फ दस से पंद्रह मिनट का टाइम लगता है, इससे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं। थोड़ा थोड़ा सा पानी डालकर इसका पतला मतलब घोल बनाना है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है और बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं। जैसे हम इडली बनाते हैं या ढोकले के लिए बैटर रेडी करते हैं, बिल्कुल वैसा ही रेडी करके रख दीजिएगा। दस मिनट के लिए इसको रेस्ट देना है ताकि सूजी फूल जाए। अब यहाँ पर एक कढ़ाई ले लेंगे और इसमें ऐड करेंगे ऑयल। फिर इसमें थोड़ा सा डालेंगे राई। राई जब अच्छे से चटकने लगेगी फिर इसमें ऐड करेंगे हरी मिर्ची। हरी मिर्ची डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, बच्चों के लिए अगर आप बना रहे हैं तो पूरी तरह से स्किप कर सकते हैं। थोड़ी सी इसमें ऐड करेंगे शिमला मिर्ची एक चौथाई कप जितनी, और शिमला मिर्ची को भी मैंने बारीक कट कर लिया है। थोड़ी सी इसमें स्वीट कॉर्न्स ऐड करेंगे, बहुत ही अच्छे लगते हैं खाने में। मटर ऐड करी है, तो ये दोनों चीज़ें मैंने एक चौथाई कप ली हैं। मटर भी एक चौथाई कप है और स्वीट कॉर्न भी। तो इन्हें अच्छे से हमें कुक करना है मटर को सॉफ्ट होने तक, और इसको सॉफ्ट करने के लिए इसमें नमक भी ऐड कर देंगे। तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर दीजिएगा एंड अच्छे से मिक्स कर देंगे। थोड़ी देर तक इन दोनों चीज़ों को ऐसे ही कुक करना है ताकि मटर थोड़ी सॉफ्ट हो जाए। और जैसे ही आपको लगे कि मटर सॉफ्ट हो चुकी है, then इसमें ऐड करेंगे गोभी। तो गोभी को मैंने एकदम लच्छेदार कट किया है, आप देख सकते हैं। आप चाहें तो बारीक चॉप भी कर सकते हैं, बारीक चॉप करेंगे तो भी अच्छा ही रहेगा।
उससे आपकी जो नाश्ते की एकदम फिनिशिंग बहुत ही अच्छी आएगी। पर मुझे इसमें थोड़ा सा नूडल्स जैसा लुक चाहिए था तो इसलिए मैंने लच्छेदार कट किया है। तो जब आप नाश्ता कट करेंगे, उसको बनाएँगे ना तो एकदम वैसा लगेगा मतलब अच्छा लगता है देखने में। तो बस गोभी को ऐड कर देंगे और फिर यहाँ पर मैंने लिए हैं कच्चे केले उबले हुए। तो मैंने ये तीन केले बॉईल कर लिए थे और इन्हें अच्छे से मैश कर लिया है, छिलकर निकाल कर और इन्हें भी अच्छे से गोभी के साथ में मिक्स कर देंगे। केले उबले हुए हैं और गोभी को हमें बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है। ठीक है, अब इसमें मसाले ऐड कर देते हैं तो धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, थोड़ी सी सौंफ और लाल मिर्ची पाउडर ऐड कर देंगे। तीखा आपके ऊपर डिपेंड करता है आपको कैसा रखना है। मैंने ये थोड़ा सा स्पाइसी ही बनाया है क्योंकि चटाकेदार मस्त लगता है। तो देखिए हमारी स्टफिंग रेडी हो चुकी है, सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। सिर्फ तीन मिनट में हमारी स्टफिंग भी रेडी हो गई है। अब यहाँ पर हमारी सूजी भी अच्छे से फूल चुकी है। मैंने थोड़ी देर पहले ही इसको फूलने रख दिया था। तो देखिए अच्छे से ये गाढ़ी भी हो गई है। तो थोड़ा सा इसमें पानी और मिक्स करेंगे हम। तो मैं वापस से गर्म पानी ही इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा। थोड़ा थोड़ा करके ही पानी ऐड करना है, बहुत ज़्यादा एक साथ नहीं करेंगे तो इससे क्या है कि कंसिस्टेंसी हमें पता रहेगी। तो यहाँ पर देखिए अभी एकदम परफेक्ट हो चुका है। अब इसमें सोडा डालेंगे एक चौथाई चम्मच और स्टीमर भी मैंने रख दिया था क्योंकि हम इसे स्टीम करने वाले हैं। तो सोडा मिक्स करेंगे, पूरे में अच्छे से मिक्स होना चाहिए। यहाँ पर आप इनो फ्रूट सॉल्ट का भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है सोडा। अब यहाँ पर मैंने एक ऐसा टिफ़िन ले लिया है जो कि बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है और आप चाहें तो इसे थाली या प्लेट में भी बना सकते हैं। मतलब उसकी जो थोड़ी गहराई है ना वो ज़्यादा होनी चाहिए, जैसे इसीलिए मैंने ये टिफ़िन लिया है। तो टिफ़िन में मैंने ऑयल लगा लिया था, थोड़ा ज़्यादा लग गया था तो बटर पेपर भी मैंने इसमें लगा दिया है और बटर पेपर पर भी दोनों तरफ ऑयल लगा दिया है। जो प्रिंट वाली साइड होती है उसको नीचे रखेंगे और प्लेन साइड को ऊपर रखेंगे। यहाँ पर जो बैटर है वो भी रेडी हो चुका है। तो इसमें थोड़ा सा मैं हरा धनिया ऐड कर रही हूँ, सिर्फ लुक के लिए, मतलब देखने में अच्छा लगे उसके लिए। आप चाहें तो यहाँ पर चिली फ्लेक्स भी ऐड कर सकते हैं हरा धनिया के साथ में, और चाहें तो दोनों चीज़ों को स्किप कर सकते हैं। मेरे पास चिली फ्लेक्स नहीं थे तो मैंने सिर्फ हरा धनिया ही डाला है। अब आधा बैटर इस टिफ़िन में डाल देंगे अच्छे से मिक्स करते हुए। आप देखेंगे कि जैसे ही सोडा अपना काम करेगा, मतलब अच्छे से पूरे में फैल जाएगा, तो ये जो बैटर है हल्का होने लगेगा और फूलने लगेगा। तो देखिए मैंने आधा बैटर इसमें डाल दिया है और इसे अच्छे से फैला देते हैं। कोने कोने तक अच्छे से फैलाइएगा। और बटर पेपर का इस्तेमाल करना ऑप्शनल है, लेकिन अगर आप टिफ़िन में बनाते हैं मेरी तरह तो बटर पेपर का इस्तेमाल कीजिएगा ताकि इसको निकालने में आसानी रहेगी। तो यहाँ पर देखिए अब मैंने ये आधा बैटर डालकर इसको स्टीम होने रख दिया है। सिर्फ हमें तीन से चार मिनट के लिए स्टीम करना है, इससे ज़्यादा बिल्कुल नहीं। जैसे ही चार मिनट पूरे हो जाएँगे आप देखेंगे कि आपने जो बैटर डाला था ना वो थोड़ा फूल गया है, देखिए, और ऊपर से एकदम सरफेस इसकी आ, मतलब कुक हो गई है थोड़ी सी। अब यहाँ पर मैं डाल रही हूँ स्पाइसी तीखी हरी चटनी।
इससे क्या होगा कि नाश्ते का टेस्ट एकदम अलग ही लेवल पर जाएगा, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो हरी चटनी आप फटाफट बना भी सकते हैं और अगर आप इसे स्किप करना चाहते हैं तो तब कर सकते हैं। थोड़ी सी लाल मिर्च का पाउडर इस पर स्प्रिंकल कर दीजिएगा, वो भी काम करेगा। तो देखिए, हरी हरी चटनी हमने इस पर लगा दी है, अच्छे से फैला दी है। अब जो स्टफिंग हमने बनाई है ना, उसको फैलाना है। तो थोड़ी थोड़ी करके इस पर स्टफिंग हम पूरी डाल देंगे। मतलब जो मेरी स्टफिंग थी ना, इसके लिए एकदम इनफ थी, बहुत ज़्यादा भी नहीं थी और बहुत ज़्यादा कम भी नहीं थी। तो इसीलिए आप सारी चीज़ों का मेज़रमेंट ध्यान रखिएगा तो आपका भी नाश्ता जो है एकदम परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ में एकदम परफेक्ट बनेगा। अब यहाँ पर जो नाश्ता मतलब जो स्टफिंग थी हमारी, वो मैंने पूरी फैला दी है, अच्छे से एकदम प्लेन कर दी है सरफेस। और जो हमारा बैटर बचा हुआ था आधा, अब वो भी इस पर फैलाना है हमें। तो इस तरह से चम्मच से चारों तरफ अच्छे से फैलाएंगे किनारे तक। और हाँ, टिफ़िन में पूरे में ऑयल लगाना है, जो इसके किनारे हैं ना चारों तरफ, उसमें भी ऑयलिंग कीजिएगा तो क्या होगा कि नाश्ता निकालने में आसानी रहेगी। तो देखिए, मैंने सारा ही बैटर फैला दिया है। चम्मच से इसको एक सार कर देंगे और फिर वापस से हम ये ढक्कन लगा देंगे। ये देखिए, थोड़ा सा इसमें पानी था, कोई बात नहीं है उससे। तो इसे अब हमें पंद्रह मिनट तक स्टीम करना है, पूरे पंद्रह मिनट तक। जितनी देर में इडली तैयार होती है स्टीम होके, बिल्कुल वैसे ही। इडली की भी मैंने रेसिपी शेयर की हुई है, बहुत ही आसान तरीके से आप वो भी देख सकते हैं मेरी वीडियोस को, तो उससे भी आपको इडली बनाने में बहुत ही आसानी होगी। यहाँ पर देखिए, हमारा जो नाश्ता है अच्छे से फूल चुका है। जो मैंने चम्मच डाली थी वो एकदम क्लीन आ रही थी, चाकू से भी आप मतलब चेक कर सकते हैं। अब देखिए, यहाँ पर मैंने इसको प्लेट में निकाल दिया है। इसे ठंडा होने देंगे पूरी तरह से। जब आप इसे इस तरह से टच कर पाएंगे तब हमें इसे डिमोल्ड करेंगे। तो सबसे पहले चाकू से चारों तरफ से इसको कट कर लेंगे, मतलब चारों तरफ चाकू आप फेर देना है एक बार, तो ये अच्छे से डिमोल्ड हो जाएगा बिल्कुल इस तरह से। मेरा जो कैमरा है बहुत ज़्यादा ख़राब हो रहा है तो इसलिए मैंने वो वाला पार्ट कट कर दिया, क्योंकि देखने में बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था। ये आप देख रहे हैं ना, थोड़ा सा इससे भी ज़्यादा बेकार हालत थी। तो यहाँ पर देखिए आप इसकी सर्फ मतलब जो सफाई आई है वो कितनी ज़्यादा है, अच्छे से इसमें जाली भी बनी है और एकदम परफेक्ट फूला भी है, बिल्कुल भी कच्चा नहीं रहेगा। जैसे मैंने बनाया है बिल्कुल वैसे ही आप बनाइएगा तो बहुत ही आसानी से आप ये नाश्ता बना पाएंगे। तो देखिए, अब मैंने इसको कट कर लिया है। पहले हम इसे बीच सेंटर से कट करेंगे, बीच में से एकदम, और चाकू की जो धार है ना अच्छी होनी चाहिए, तो इससे क्या होगा कि इसकी कटिंग में आसानी भी रहेगी और ये अच्छे से कट होगा मतलब। और हाँ, आप इसे चाहें तो इस तरह से जैसे ये चार टुकड़े हैं ना, ऐसे भी इसको हल्का सा रोस्ट कर सकते हैं। लेकिन मैं इसमें थोड़े और पीसेस कट कर रही हूँ, हर पीस का दो दो हिस्से और कर दिए हैं, तो इस तरह से हमें आठ पीसेस मिल चुके हैं। तो देखिए, मैं आपको उठाकर दिखाती हूँ एक बार।
बहुत ही आसानी से ये कट भी हो गया और आसानी से उठ भी जाएगा। हल्का फुल्का इस तरह से निकल सकता है, कोई बात नहीं। और यहाँ पर देखिए जो गोभी मैंने डाली थी इस तरह से वो कितनी अच्छी लग रही है। तो आप ऐसे भी कर सकते हैं और चॉप भी कर सकते हैं। अब जल्दी से एक तड़का बना लेते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक तवे पर तेल डाल दिया है, थोड़े से करी पत्ता डाले हैं, थोड़ा सा जीरा और सौंफ डाला है, साथ में इसमें राई भी डाली है। तो इस तरह से मेरा कैमरा जो है फ़ोन का बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुका है, पता नहीं क्यों। और अब तो मुझे यही चिंता है कि मैं वीडियोस बनाऊंगी कैसे। थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल दिया है और पाव भाजी मसाला डाल देंगे, उससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अच्छे से सारे मसाले मिक्स कर लेंगे और अच्छे से इन्हें रोस्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर एक मिनट में हमारे ये तड़का भी रेडी हो चुका है। अब एक एक करके जो सारे पीसेस हैं वो इस पर हम डालेंगे और इस तरह से आराम से रखिएगा, जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करनी है। और यहाँ ये निकलेगा भी नहीं क्योंकि हमने इसमें चटनी लगाई है ना, तो इससे अच्छे से चिपक जाता है। जब ये एक साइड से अच्छे से सेक जाए तब हम इन्हें पलटेंगे। तो दोनों साइड से अच्छे से क्रिस्प होने तक हमें इनको सेकना है। मैंने ऑयल बहुत ज़्यादा कम डाला है, आप चाहें तो हल्का फुल्का ज़्यादा भी कर सकते हैं, तो उससे क्रिस्पीनेस और अच्छी आएगी। तो ये हमारा नाश्ता बनकर तैयार हो चुका है। प्लेटिंग करते हैं। तो देखिए ये दिखने में भी अच्छा लग रहा है और सोडे की वजह से हल्का सा इसका कलर रेड हो गया है, पर जहाँ पर सोडा मतलब हल्दी ज़्यादा नहीं लगी है वहाँ पर थोड़ा अच्छा लग रहा है। तो ये हमारा नाश्ता बनकर तैयार हो चुका है। तड़के के साथ में आप हल्दी मत ऐड कीजिएगा, ये मेरे टिप्स है आपके साथ, आपके लिए। और इस नाश्ते को आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है और बिल्कुल सैंडविच की तरह लग रहा है क्योंकि हम और ब्रेड का भी इस्तेमाल नहीं है, तो हेल्दी भी है, tasty भी है, चटाकेदार है, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार है। ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much for watching.